कॉमेडियन वीर दास ने अमेरिका में सुनाई भारत विरोधी कविता को कांग्रेस के नेताओं का समर्थन क्यों? कॉमेडियन वीर दास ने अमेरिका में सुनाई भारत विरोधी कविता। पुलिस में हुई शिकायत दर्ज। अमेरिका के वाशिंगटन डीसी में स्टैंड अप कॉमेडी के दौरान वीर दास ने टू इंडियाज नाम की एक कविता पढ़ी, जिसका वीडियो वायरल होने के बाद उन्हें देश विरोधी कहा जा रहा है। इतना ही नहीं, देश के तमाम हिस्सों में उनके खिलाफ शिकायत भी दर्ज हो चुकी है। क्रिएटिव ढंग से कॉमेडी करते हुए वीर ने बरखा दत्त को अपना समर्थन दिया और कहा, मैं ऐसे भारत से आता हूं जहां पत्रकारिता मर गई है क्योंकि आदमी स्टूडियो में खड़े होकर एक दूसरे के हस्तमैथुन करते हैं और औरत सड़कों पर लैपटॉप लेकर सच बता रही होती है। कॉमेडियन वीर दास ने अमेरिका में सुनाई भारत विरोधी कविता, कांग्रेस क्यों कर रही समर्थन? अमेरिका में दी गई प्रस्तुति के बाद चर्चा में आए हास्य कलाकार वीर दास का कांग्रेस के वरिष्ठ नेता कपिल सिब्बल ने समर्थन किया है। उन्होंने कहा है कि यहाँ दो भारत हैं। कॉमेडियन वीर दास ने अमेरिका में बजी तालियां। वीएस स्वामी विवेकानंद के अमेरिका में दिए भाषण में बजी तालियों की गूंज। जब स्वामी विवेकानंद के भाषण सुन तालियों की गड़गड़ाहट से गंज उठा अमेरिका। विवेकानंद की जब भी बात होती है तो अमेरिका के शिकागो की धर्म संसद में साल अठारह सौ तिरानवे में दिए गए उनके भाषण के बारे में बात जरूर की जाती है। 125 साल पहले जब स्वामी विवेकानंद ने अपने भाषण की शुरुआत मेरे अमेरिकी भाइयों और बहनों कहकर की थी, जिसके बाद सभागार कई मिनटों तक तालियों की गूंज हर तरफ गूंजती रही।
वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें Lokshakti, Bell Icon दबाकर पाएं Latest notification. इन वीडियोस को भी देखें।